आज आज आप जैसे थामनेल में आपने देख लिया होगा तो आपको देखने को मिलेगा नया लोकेशन जहां पर विलाजू मोल है जहां पर टोर्च होटल है आज जहां पर इंटरनेशन खालीपा स्टेडियम है तो आप पूरा लोकेशन को अच्छी तरह से देखिए पूरा वीडियो देखिए गाईज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए कमेंट कीजिए और शेर करते रहिए तक लोकेशन को मैं देता रहूँगा कतर की जहां पर मैं जॉब करता हूँ आभी फिलाल कतर में हूँ तो यह बहतर जगह है खास करके घूमने के लिए अच्छी जगह पर अच्छा लोकेशन है तो गाईज प्लीज बने रहूँगा मैं पहुंचा हूँ अभी इस पार जून का हैड़ ओपिस में यह मेरे ठीक सामने पे पिछे देख रहे हैं आप यह इस पार जून का हैड़ ओपिस है जहां पर हम लोग जोगिंग जो आप पहले वीडियो में देख चुके आप यहां से पंदरे मिनिट की दूरी पर है विलाजू मॉल गाईज इस पोर्ट सिटी के नाम से जाना जाता है पूरा इलाका को यह पूरा इलाका इस पोर्ट सिटी इस थोड़ा आज कल मैं वेट लूज भी कर रहा हूं तो आप देख रहोंगे पहले वीडियो से बैतर लग रहा है न थोड़ा वेट लूज हो गया चार-पांच किलो वेट लूज हो गया पूरा स्पोर्ट सिटी स्पोर्ट सिटी के नाम से जाना जाता गाईज यह एंड टोटल पूरा इरिया तो साइड में जो ट्रैक बने वेए जो ग्राउंड बनावाई जोगिंग के साइश्ट कुछ मिंट्वों पर डिसंस है सिधे सिधर ट्रैक है तो सिधा आप यहां आ सकते हो यहां पर विला जो मोल है कलीपई स्टेडियम है टॉड्च होटल है तो आज उसका नजारत देखिए आप पहुंचाऊं मैं खलीपई स्टेडियम के ठीक सामने यह है टॉड् झाल झाल सुरज आप देखिए कि तक सुरज आप मैं इस वीडियो में दिखाएगा यह देखिए पुरा ग्राउंड देखिए कि यही साइट है पुरा देखिए झाल हलिपा इंटरनेशनल स्टेडियम सबसे पुराना स्टेडियम है फुटबॉल का यहां पर भी फीफा 2022 यहां पर होगा और यहां पर सबसे ज्यादा मैचेज होते हैं यह चालिस हजार की कैपसिटी है सिटिंग इसका और देखें गाइस खलेपा इंटरनेशनल स्टेडियम जलते पहुंचा हूं मैं ठीक बिलाजू के सामने आपको दिखाता हूं बिलाजू का मॉल जो बिलाजू का सबसे बड़ा मॉल है तो मैं उसके अंदर भी जाओंगा आपको और दिखाओंगा और उसका फ्रंट देखें आप हुआ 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 है कि अधिक बिलाजू मॉल के अंदर यहां पर वैसा बहुत ज्यादा इंस्क्षन है तो तोड़ा आप देखिए तो एक्सपेंसिब मॉल है एक्सपेंसिब मॉल है और भूत ही भेतर है और यह जो आप एर उपर स्क्रीन देख रहे हो यह ऐसा लग रहा होगा न जैसा आस्मा बड़ा आस्मान नहीं है गाई यह आटिफिशल बना हुआ है जो लॉब बना हुआ है को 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 अ हुआ है है कि कि क क झाल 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 स्क्रीन दिखरी होगी ना ये स्क्रीन आटिफिसल है विडियो शुटिंग भे अलाउड नहीं हैं क्यूंकि कुछ न कुछ instruction दे रखे हैं तोसे इस वज़े से हम लोग जाद investigators नहीं निकाल सकते हैं लेकिन ये बहुत ही बहुत ही भैतर है बहुत ही भैतर एंद भहुत ही अच्छा घुमने के लिए फामिली बच्चों के लिए बहुत कुछ है सो बच्चों के लिए इस्पेसली यहां पर यह जो मैं आपको दिखाए था जो आप देखा देखा होगा वीडियो में जो बोट होगे रहे हैं वो हैं एंड छोटी-छोटी किट्स टॉइज जो बनी हुई है वो हैं सो बहुत ही भैतर अच्छी जगह है फैमिली के लिए इस्पेसली सो फैमिली एंड किट्स केरी फोर्ड मतली यहां पर इसके अंदर सुपर मार्केट है तो यह वाला जो गेट है यहां से सुपर मार्केट जाता है मैं अभी सुपर मार्केट की तरफ दिखा रहा हूं यह सुपर मार्केट का जो इंट्री है यहां से सुपर मार्केट केरी फोर है केरी फोर इसका ना बड़ा है बहुत बड़ा है बहुत बड़ा केरी फॉर है इसका नाम केरी फॉर है सुपरमार्केट तो यहां पर अलग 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 सेक्षण है टीवी का कलेक्षन टीवी यह बहुत बड़ा है इतने जल्दी खतम नहीं होने वाला है यहां पर भी काफी है गुमने के लिए बहुत जगा है बहुत कहीं कहीं जगह पर इंस्ट्रक्शन दे रखा है शेकृर्टी रोक रहा है बार-बार ने केरीफ़ॉर में गया था तो केरीफ़ॉर में मुझे रोक अंदर शुटिंग करने के लिए कोई तिकत नहीं हम दूसरी जगह से ले लेंगे हैं तो मैं आपको यह पूरा ही दिखाऊंगा मतला जहां तक दिखा सकता हूं अभी तुम्हें आदा हिस्सा में इसका घूमा हूं कि आपको अच्छा लगा होगा कितना बहतर खूबसूरत जगह देखिए यह बहुत बड़ा मेरे उपर देखो जूमर देखो कौची का सारो में के गुची का बांड है गुची का बांड हुची यह जब दढ़ कि आहां तो इस पार टो कि थिजा जब टेक आप में चलतेख आप ही गरं हो रहा है सो मैं बैठा हूँ थोड़ा ग्राउंड में रेस्ट करने के लिए आप देखें मेरे पीछे टॉड छोटल में जा रहा है ना अभी वो लेजर सो चल रहा है उन्होंनों एड़टाइज होगे रखिये होगी थीफा के लिए सो बहुत ही बैतार है मैंने वीडियो में बी डाला आप देख रहे होंगे हुआ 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 है